उप चुनाव से पहले ही बिहार में कॉंग्रेस और आरजेडी के रिष्टों में तरार आ गई है क्योंकि बीते दिनों आरजेडी के तरफ से दोनों विधान सबा सीटों के लिए उमिदवारों की घोशना कर दी गई है जिसके वैसे कॉंग्रेस भड़क गई और कॉंग्रेस को एक बड़ा जटका लगा है कॉंग्रेस के नेटाओं के तरफ से ये कहा जा रहा है कि आरजेडी ने गटबंदन के धर्म को नहीं निभाया अब जाहिर सी बात है कि कॉंग्रेस भी जल्दी दोनों विधान सबा सीटों पर अपने उमिदवारों की नाम की गोशना करेगी अब ऐसा कहा जा रहा है कि ब्यार के दो युगानेता हैं तेजश्वी आदव और कनहिया कुमार जो की हाली में अभी सीपी आई से कॉंग्रेस में शामिल हुए हैं कहा जा रहा है कि जो उप्चुनाव को लेकर के चुनाव प्रचार होंगे उसमें तेजश्वी आदव और कनहिया कुमार एक दूसरे के आमने सामने चुनाव प्रचार करेंगे बिहार उप्चुनाव में महा गडवन्दन तूट किया राज़त ने खेल कर दिया और अब देर कॉंग्रेस की ओर से तारापूर और कुशेश्वर अस्थान दोनों सीटों पर उमिदवार की घोशना करने का है सूत्रों के मुताबिक सोमवार को ये भी फाइनल हो जाएगा इसके बाद तैह है कि बिहार में दो युवा नेता आमने सामने होंगे कनहिया कुमार और तेजश्वी आदव एक दूसरे के खिला चुनाव प्रचार करते नजर आएंगे CPI में रहते वे कनहिया कुमार के मन में ये कसक रह गई कि उन्हें 2020 के विधान सभा चुनाव में प्रचार के लिए बिहार जाने से रोका जाता रहा ये बात भी बाहर आती रही कि तेजश्वी के दवाओ में कनहिया कुमार का चुनावी दौड़ा बिहार में नहीं करवाया गया CPI से कनहिया की नाराजगी का एक बड़ा पॉलिटिकल कारण इसे माना गया तेजश्वी महागडवन्दन की ओर से CM पद का चेहरा थे कनहिया के आने से तेजश्वी का तेज कम ना हो जाए इसकलिए CPI पर ये दवाओ था जबकि इससे पहले हुए लोग सभाचुनाव में बेगु सराय से CPI के कनहिया के खिलाव तन्मीर हसन को राजद ने उतार दिया था राजद और CPI के आपसी टकड़ाओ में भाचपा के गरिराज सिंग को जीत हासिर हुई अब नए परिद्रिश्य में कनहिया कुमार कॉंग्रेस के तेज तरार युवा नेता है बिहार के हैं इसलिए राजद और कॉंग्रेस के बीच तना तनी की तस्वीर दिल्चस्प उपचुनाओ में देखने को मिल सकती है कॉंग्रेस कनहिया कुमार को चुनाओ प्रचार में जरूर भेजेगी इसके बाद तेजश्वी और कनहिया के तेज की अगनी परिक्षा होगी कनहिया की चुनाओ प्रचार में आने से भाजपा और जर्दियू के खिलाफ कॉंग्रेस की ताकत बढ़ेगी ये तैह है तो बिहार में 30 ओक्टूबर को उप्चुनाओ होने वाले हैं तारापूर और कुशेश्वरस्थान में जहां एक तरफ NDA के तरफ से उमिदवारों के नाम की घोशना कर दी गई है तो वही आरजेडी के तरफ से भी दोनों सीटों पर उमिदवारों के नाम की घोशना की गई है अब इंतिजार है कॉंग्रेस की ओर से कहा जा रहा है कि आज उनके तरफ से भी उमिदवारों के नाम की घोशना की जाएगी लेकिन आपको बता दे कि बिहार के दो यूबानेता यानि कि तेजश्वी आदव और कनहिया कुमार चुनाव प्रचार के लिए एक दूसरे के आमने सामने नजर आएंगे क्योंकि आपको पता है कि उप चुनाव से पहले महा गड़बंदन में दरार आ चुकी है RJD ने दोनों विधान सबा सीटों पर प्रत्याशी उतार दिये हैं जिसके बाद कॉंग्रेस भड़क गई है और कॉंग्रेस के नेताओं के तरफ से लगातार RJD पर आरोप लगाया चारा है कि उन्हों गड़बंदन के धर्म का पालन नहीं किया अब जाहिर सी बात है कि कॉंग्रेस भी अपने उमिदवार उतारेगी चुनावे रंड में आने वाले दिनों में ये देखना दिल्चस्प होगा कि जब कनहिया और तेजश्वी एक दूसरे के आमने सामने मुकाबला करते हैं तो क्या कुछ तस्वीरे निकल कर वहां से सामने आती है फिला फिले इतना ही जादा अपडेट्स के लिए आप बने रहे फर्स्ट ब्यार चारकन के साथ धन्यवाद